हेलो बच्चों, welcome to EDUwithHOPE YouTube channel. और आज के वीडियो में जनरली हम पढ़ने वाले हैं Coordinate Geometry के बारे में। और देखिए Coordinate Geometry से छः मार्क्स का आपका जनरली टर्म फर्स्ट में आपको आने वाले हैं। तो इसमें हमें जनरली जो अभी पढ़ना है class 10th में पढ़ना है वो मिड पॉइंट थ्योरम हो गया, डिस्टेंस, सबसे पहले हम लोग Distance Formula को पढ़ेंगे, फिर सेक्शन फार्मूला और फिर सबसे लास्ट में हम लोग मिड पॉइंट थ्योरम को पढ़ेंगे। तो चलिए एक एक करके सारा टर्म पढ़ेंगे। तो आज के सेशन में जनरली आपको, अ, Distance Formula आपको पढ़ाया जाएगा। तो सबसे पहले इसका डिराइवेशन सीखेंगे कैसे Distance Formula आता है, उसके बाद इस पे हम लोग क्वेश्चन करेंगे। तो टोटल छः मार्क्स का है और काफ़ी इजी टॉपिक आपको लगेगा, तो इसको पूरा आप देखिए। तो देखिए कोऑर्डिनेट बेसिक से पहले मैं बता देता हूँ, थोड़ा बहुत बेसिक लेके चलूँगा, तब आपके चैप्टर्स के ऊपर आऊँगा। और सबसे पहला प्रूफ आज हम लोग पढ़ेंगे Distance Formula के ऊपर, ठीक है। देखिए इसका बेसिक थोड़ा सा तो आप लोगों ने नाइन्थ में भी पढ़ा होगा, या फिर नाइन्थ का एक वीडियो उसको भी जाके देख सकते हैं, या मैं यहाँ मैं बता देता हूँ। ये आपका ग्राफ है, ये मान लीजिए आपका ग्राफ हुआ, ये एक्स हुआ, ये एक्स डैश हुआ, ये वाई हुआ और ये वाई डैश हुआ। राइट साइड हमेशा हम लोग पॉजिटिव वैल्यू लेते हैं, दैट मीन्स अगर इस तरफ चलेंगे तो ये x का है, तो इसको हम x one, x two, x three, x four ऐसे करके कोऑर्डिनेट को कुछ वैल्यू हम लोगों ने मान लिया राइट साइड। अगर हम लेफ्ट साइड आएँगे तो minus x one, minus x two, minus x three, minus x four, इस तरीके से होता चला जाएगा। अगर अपर साइड हम लोग चलेंगे तो यहाँ पे मान लेंगे y one, y two, y three, y four and y five. Same thing यहाँ minus y one, minus y two, minus y three, minus y four, minus y five, इस तरह से वैल्यू सब जगह आपके क्रिएट हो जाएँगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि देखिए जनरली अगर आप एक यहाँ पे बनाए हाइपोथेटिकल आपको एक सर्कल बन जाएगा, और सर्कल का जो आपका एक भाग होता है, सर्कल को जब आप कट करते हैं सेंटर से तो दो चार भागों में बंटता है, और एक भाग को हम लोग क्या बोलते थे, क्वाड्रेंट बोलते थे। तो यहाँ पे ये वाला भी जो भाग है वो आपका क्या कहलाएगा, क्वाड्रेंट ही कहलाएगा। तो क्वाड्रेंट तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट कहलाएगा, ये सेकंड क्वाड्रेंट कहलाएगा, ये थर्ड कहलाएगा और ये फोर्थ क्वाड्रेंट कहलाएगा।
टोटल चार क्वाड्रेंट आपको दिख रहे हैं, first, second, third and fourth. अब इधर आ गए, अगर हम मान लीजिए कि इस क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में अगर कोई भी, कोई भी पॉइंट इस क्वाड्रेंट में यहाँ गिरती है या यहाँ गिरती है, कहीं पे भी अगर लाइज करती है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो आपका पॉइंट लाइज करेगा उसका कोऑर्डिनेट क्या होगा। तो अगर मैं यहाँ पे पॉइंट को गिरा रहा हूँ यहाँ पे, दैट मीन्स इसका कोऑर्डिनेट आपको पहले देखिए, सबसे पहले तो कोऑर्डिनेट कौन सा लिखते हैं, तो पहले हम लोग हॉरिजेंटल चलेंगे तब हाइट की बात करेंगे, याद रखने का ट्रिक है, पहले हम लोग हॉरिजेंटल चलेंगे तब हाइट की बात करेंगे। तो हॉरिजेंटल मतलब एक्स पहले होगा उसके बाद फिर वाई होगा। तो यहाँ पे अगर वैल्यू बोला जाए तो एक्स टू हो गया और वाई थ्री हो गया। यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू, यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू, यहाँ तक की वैल्यू क्या होगी, एक्स टू हो गई, और यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू हमारी क्या होगी, वाई टू होगी, ठीक है, वाई, वाई थ्री होगी, ठीक है। अब देखिए ये जो पॉइंट हमारा था इसको मैंने लोकेट नहीं किया, ये ओरिजिन है, क्या है हमारा ओरिजिन, मतलब यहाँ पे x भी जीरो है और y भी जीरो है, मतलब x भी यहाँ पे x भी जीरो है और y भी आपका जीरो है। जब आप इधर बढ़िएगा, इस साइड बढ़िएगा, तो x तो बढ़ गया लेकिन y आपका नहीं बढ़ा, दैट मीन्स यहाँ पे जो कोऑर्डिनेट हो जाएगा वो एक्स वन और जीरो हो जाएगा। वही अगर इसके अलावा हम लोग बढ़े इधर, तो यहाँ पे अगर जाएंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे y बढ़ा, x नहीं बढ़ा, तो यहाँ पे आपका जीरो और वाई वन कोऑर्डिनेट होगा। मतलब कहने का सिंपल सी बात समझिएगा कि अगर x axis पे आप चल रहे हैं तो आपका y जीरो होगा, अगर आप y axis पे चल रहे हैं तो x आपका जीरो होगा। मतलब अगर आप y पॉइंट, ये जो पूरा y लाइन है इस पे अगर आप मूव कर रहे हैं तो यह वाला x तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, तो x आपका जीरो होगा। अगर आप x एक्सिस के अलोंग चल रहे हैं तो y की तो बात ही नहीं हो रही है, तो आपका y जीरो होगा। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। तो देखिए अभी हम लोगों को पढ़ना क्या है कि Distance Formula हम लोगों को निकालना सीखना है कि डिस्टेंस आप कैसे निकाल पाइएगा। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मान लीजिए, यहाँ पे मान लीजिए कि कोई एक पॉइंट है यहाँ पे, और एक पॉइंट आप मान लीजिए कि यहाँ पे, एक मिनट मैं इसको हटा देता हूँ, दूसरा फिगर मैं बना देता हूँ, उसके बाद आपको अच्छे से समझ में आएगा। चलिए अब हम Distance Formula का प्रूफ पढ़ेंगे। तो Distance Formula निकालना हमें सीखना है। तो देखिए Distance Formula निकलेगा किसका, तो देखिए यहाँ पे दो पॉइंट मैं ले रहा हूँ, एक आपका यहाँ पे मैं पॉइंट ले रहा हूँ और एक पॉइंट आपका मैं यहाँ पे ले रहा हूँ। तो दो पॉइंट इस क्वाड्रेंट में टोटल दो पॉइंट है और दोनों पॉइंट, मान लीजिए ये ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है, तो ए और बी का, ए और बी का आपसे दूरी पूछ रहा है, ए बी का दूरी पूछ रहा है आपसे। तो देखिए ए पॉइंट है, ए पॉइंट की अगर हम बात करें तो इसका कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा, तो ये हमारा जो है ये वाला हाइट होगा और ये वाला हमारा हॉरिजॉन्टल है, तो एक्स एक्सिस होगा। मतलब ये दूरी की अगर बात की जाए तो यहाँ से यहाँ तक ये ओरिजिन हमारा है, ये हमारा ओरिजिन है। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, ये जो एक्स एक्सिस होता है इसको हम लोग कभी-कभी एब्सिसा बोलते हैं, और ये जो वाई एक्सिस है इसको ऑर्डिनेट भी बोला जाता है, तो इसको ध्यान रखना है। कभी-कभी वाई एक्सिस ना लिख के ऑर्डिनेट लिखा रहेगा, कभी-कभी एक्स एक्सिस ना लिख के एब्सिसा लिखा रहेगा। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी की अगर हम बात करें तो क्या होगा, एक्स वन होगा, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी की बात करें तो वाई वन होगा। ये हमारा ए पॉइंट हुआ। बी पॉइंट का अगर उसी तरह से आप कोऑर्डिनेट लिखना चाहें तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या होगी, अगर मैं ऐसे ड्रॉ कर दूं, यहाँ से यहाँ तक की दूरी हमारी क्या होगी, वाई टू हो गई। तो जनरली ये वाला कोऑर्डिनेट एक्स टू और वाई टू हो गया, ये वाला कोऑर्डिनेट हमारा एक्स वन और वाई वन हुआ। हमें दूरी कहाँ से कहाँ तक की बतानी है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी बतानी है, कहाँ से कहाँ तक की ए बी की दूरी हमें निकालनी है। तो जनरली अगर हम देखें तो यहाँ पे मैं ये भी कर सकता हूँ कि इसको इसके अलोंग पैरेलल कर दिया, इसका कोऑर्डिनेट था एक्स वन और वाई वन। तो जनरली देखिए जो ये डिस्टेंस होता है वो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है, दैट मीन्स ये 90 है तो ये भी हमारा क्या होगा, 90 होगा। अब देखिए आपको निकालना क्या है, ये ए बी निकालना है। तो ए बी निकालने के लिए अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, जैसे ए बी सी अगर मान लीजिए कि राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, तो आप ये दूरी कैसे निकाल पाइएगा, तो ये हाइपोटेन्यूज है, तो इसको हम लिख सकते हैं कि एच स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर। तो एच स्क्वायर हमारा हाइपोटेन्यूज हो गया, तो एच बराबर क्या हो जाएगा, root under P A square plus B square. अगर हम इसको एच, एच हमारा क्या है, ये है, तो ए बी बराबर क्या हमारा हो जाएगा, ए बी बराबर root under P A square, that mean distance. तो पी हमारा क्या हो जाएगा, बी सी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर। तो हमारा देखिए ए बी निकल जाएगा। तो ए बी है क्या, distance from A and A to B. तो हमारा जनरली ए बी ही हमें निकालना था और ए बी हम यहाँ से इजली निकाल सकते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि ये डिस्टेंस का पता करना पड़ेगा, मतलब बेस पता करना पड़ेगा और परपेंडिकुलर पता करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक की दूरी एक्स टू है और यहाँ से यहाँ तक की दूरी एक्स वन है, तो ये दूरी कितना हो जाएगा, X two minus X one हो जाएगा।
देखिए ए की ए, अगर हम ए सी की बात करें तो ए सी क्या हो जाएगा, तो ए सी हो जाएगा हमारा x two minus x one total. जैसे मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक का चार वैल्यू होता है, ये दो होता तो ये कितना हो जाता, चार माइनस दो हो जाता। तो उसी तरह से यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू एक्स टू है, ये वैल्यू एक्स वन है, तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, x two minus x one. उसी तरीके से यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू वाई टू है और ये वाई वन है, तो ये वैल्यू हमारा हो जाएगा y two minus y one. Clear है? तो यहाँ से बी सी की वैल्यू हमारी आ गई y two minus y one, ये हमारा बी सी का वैल्यू आ गया। हमें निकालना क्या, अब इस वैल्यू को चुपचाप क्या, क्या करेंगे, इसमें रख देंगे। तो यहाँ रख के देखिए ए बी बराबर रूट अंडर बी सी की वैल्यू हमारे पास क्या आई है, बी सी की y two minus y one का square, y two minus y one B C की वैल्यू हो गई, उसका स्क्वायर कर दिए। अब ए सी की वैल्यू को अगर बात करें तो x two minus x one का स्क्वायर रूट अंडर, तो यहाँ से ए बी की जो वैल्यू हो गई वो हमारे पास क्या निकल के दिख रही है, x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। मतलब आपको कुछ नहीं करना है, अगर आपको डिस्टेंस निकालना है तो सिंपल क्या करेंगे कि इस एक्स टू का कोऑर्डिनेट जिसको एक्स टू और वाई टू मानेंगे, वहाँ से अगर मान लीजिए इसको हम एक्स टू वाई टू मानते तो इस एक्स वन वाई वन को सब्ट्रैक्ट करते, मतलब जिसको एक्स टू और वाई टू मान लेंगे उसी में से एक्स वन और वाई वन को घटाना है। ये नहीं कि एक्स टू को, एक्स टू को यहाँ से घटवा दिए, वाई वन से वाई टू को घटवा दिए, नहीं, आपका यहाँ पे साइन प्रॉब्लम हो जाएगा और आपका आंसर गलत हो जाएगा। तो आपको बस काम क्या करना है कि जो भी चीज़ें हैं जैसे एक्स टू वाई टू जिसको मानेंगे वहीं से हम लोग सब्ट्रैक्शन भी काम करेंगे। तो देखिए यहाँ से x two minus x one करेंगे का स्क्वायर हो जाएगा और फिर y two minus y one का करेंगे तो स्क्वायर हो जाएगा, तो हमारा ए भी निकल जाएगा। तो बहुत ईजी है। तो ये हमारा क्या था आपका डिस्टेंस फार्मूला। तो I hope आपको समझ में आया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम कोई क्वेरी है तो आप हमें आ, कमेंट करके बता सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपको हम उस प्रॉब्लम को सॉल्व करवा दें, या फिर अगर आपको ज़्यादा कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो आप टेलीग्राम चैनल पे भी हमें ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ आप अपनी समस्याओं को बता सकते हैं। तो बेसिकली वीडियो को देखने के लिए अगर मैं बात करूँ तो बहुत बहुत आपका धन्यवाद, और हमसे जुड़े रहने के लिए भी बहुत बहुत आपका धन्यवाद। जो बच्चे नए हैं इस चैनल पे, वो ऐसा नहीं कि आप तुरंत सब्सक्राइब कर दें, आप एक दो तीन वीडियो आप जाके देखें, अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करना ना भूलें। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद।